शिवात्माराम। श्री सदगुरु समझावे, समझो नर और नार। श्री सदगुरु शिवात्म समझावे, समझो नर और नार। अण जग में दुनिया उल्टी हाले। अण जग में दुनिया उल्टी हाले, कली काल रे कारण। अब समझे तो समझ ही जावे, ना समझे नुगरा धारण। अपने आप को क्या कर समझाऊं, जैसी मति मेरी वैसी मैं समझ पाऊँ। अपने आप को क्या कर समझाऊं, जैसी मति वैसी समझ में पाऊँ। सदगुरु शिवात्मा की जो शरण नहीं गया तो कैसे सत्य को समझाऊं। इंडज पिंडज उस्मद स्वेदज, सकल जगत विश्व पसारा, लख चौरासी जीवा जुनी में ये है करे भंडारा। लख चौरासी की बात क्या समझाऊं, एक नाम लो लख चौरासी टल जाए। एक नाम लो लख चौरासी टल जाए। समझ बड़ो अभेद है, भेद कर समझाए। समझ बहुत सरल है, परंतु उसको भेद करके समझाए। अगर सरलता से समझाते हैं तो समझ नहीं आता। जैसे हमारे भारतवर्ष के अंदर <clears throat> युगों से जब से ये सृष्टि का निर्माण हुआ है, जिग जिन समझदार हुआ है और उसने अपने आप को समझ लिया है, वो सारे ही जग विश्व के जो भी हैं वो इस ब्रह्म विश्व में भारतीय हैं, भारतवर्ष के अंग हैं, अभिन्न। क्योंकि संस्कृति यहीं से शुरुआत हुई थी। संस्कृति का शुरुआत भारतवर्ष से हुआ है, बाकी तो सब अबोध थे। ये भारतवर्ष बार बार समझा रहा है आदि काल से। इसके बाद सभी ज्ञान चक्षु उत्पन्न ओपन हुए और खुद ने अपने अपने धर्म को स्थापित कर दिया है। कोई दिक्कत नहीं है, कोई बात नहीं है, परंतु उसको पूर्णतया समझ तो नहीं पाए हैं ना, अधूरा समझा है, इसीलिए बार बार भटक रहे हैं।
अधूरा भटकाता है और पूर्ण है वो समझाता है। अधूरा भटकाता है और पूर्ण समझाता है, अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो उस पूर्ण की क्या मतलब, क्या बात। अधूरा है तो छलक जाता है। छलकना ऐसा होता है कि मैं ही सत्य हूँ, परम सत्य हूँ। अब ये अहंकार ही वहाँ उत्पन्न हो जाता है। इसीलिए शिवात्मा श्री राम भक्त हनुमान बार बार समझा रहे हैं कि पढ़े लिखों को समझाना बड़ा कठिन है, अबोध को बोध देना बड़ा सहज, और वो जल्दी धारण करने वाले होते हैं। ईश्वर उन्हें जल्दी प्राप्त हो जाता है, ईश्वर का साक्षात्कार उनको जल्दी हो जाता है। जो अबोध है, अज्ञान है, कोई द्वंद्व नहीं है, कोई भेद नहीं है, कोई प्रश्न नहीं है। Surrender always, every time they are working, every time they are surrendering and working, not any question, no object. अब बार बार समझाने से कोई मतलब नहीं है। समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आता तो उसको भूल जाओ। क्या करोगे याद करके, क्या करोगे तुम इसको ध्यान करके, क्या करोगे ये जान कर। जानने के बाद में तुम्हारे में अगर परिवर्तन तुम नहीं ला सकते हो तो तुम्हें जानने का अधिकार ही नहीं है। इसीलिए धर्म को जिसने भी जाना है अपूर्ण जाना है, पूर्ण नहीं जाना। पूर्ण जानने की सक्षमता उसमें नहीं है, क्योंकि पूर्ण तभी हो सकता है जब उस पर चलने की डगर कदम उठाया जाए। परंतु सतोगुण के मार्ग पर चलने पर अति विकट संपत्तियों का और समय का बड़ा सामना करना पड़ता है, संघर्ष युक्त जीवन जीते हुए, क्योंकि वहाँ पर अभावी अभाव रहता है, परंतु उसी वक्त उसे संतुष्टि रहती हो सदा काल के लिए, not for the time of time, not for the temporary, but it beginning everywhere, every time, and beginning, beginning and beginning. No break, no negatives, not any objectives, In this way I am say about that you do not understand about yourself, but any other persons can tell you about you, then you are understanding. If we are going the way is true, but we do not know about that, is that true or wrong? Everybody have can know, but no have anyone, because they are being uh, obey order of man, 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 man. काफ़ी विद्वान लोग कहते हैं कि हम मनुस्मृति को नहीं मानते। अरे कहो, तुम्हें ये भी ज्ञान नहीं है कि मनुस्मृति यानी तुम्हारा जीवन, जैसे तुमने या जन्म लिया और मृत्यु पर्यंत जो जो अनुभव किए वो सभी मनुस्मृति हैं। मन की स्मृति, it's mean which is we are feel, then we have remembered in our mind, our soul, our panch mahabhut tattva body. कठिन तो है समझाना, बड़ा कठिन है, कोई समझना नहीं चाहता, क्योंकि ये समझने के लिए खुद को मार डालना होता है। बड़ी सहजता से समझा सकता हूँ, अगर तुम खुद को मार डालोगे तो तुम्हें ईश्वर का दर्शन होगा। अब ये मरने की और मारने की बात किसने समझाई है? तो कि इसी ने समझाई है जिसने पाया है। जिसने पाया है उसी ने समझाया है। जो भटक रहा है माया जाल के अंदर वो माया की ही बातें समझाएगा, पाने वाला ही बता सकता है। How can we get in this way this story of his, how can I got, how could I got, and why isn't getting all of others? Whenever, whenever they are using themselves ego, that's mean they are alive. But they have do not do anything as he need and as he thought about that.
As you want. In this way I am telling about that which you want and which you are having. That is main difference between the understand about what we can do and why we have got it. It's natural, but how and why? How and why? It's depending on everybody's, which is the reason body, it's karma, which he can spend every birth, death, birth, death, birth, death, birth, death, birth. When today is in present, it's mean it is now the karma's phal. The present is karma's phal. It's mean, that's mean the parinam, result. What is result at present? That's mean karma's phal, karma ka phal. Because some persons are do not understand about that, what is the real meaning of the word, but they have no about something or something or something meanings, but not feeling about the soul, which is it's producted by the time of investment. It's mean very deeply you are thinking, so cause you will got it and you will give to others whenever you will get it. Whenever we are thinking I am right, that's ego can upstairs, and that is the break of speed, change of the life, reason clear of birth.
जन्म लेने का कारण वो समझ में आ जाता है, परंतु हम उस पथ पर चलने में असमर्थ रहते हैं। कारण सिर्फ यही है कि हमने मन के अनुसार अपनी सृष्टि को बना लिया है। ये वर्तमान है मेरा। This is the my present time of my project of mind. It's mean मेरे जो विचार, मेरा प्रोजेक्ट हैं, ये प्रत्यक्ष हैं, जो प्रमाण हैं कि अभी वर्तमान में मैं ये स्थिति में हूँ, आप इस स्थिति में हैं और ये दुनिया जगत इस स्थिति में है। ये उस समय का, उस वक्त का सत्यता का परिपक्व फल है। ये क्षण अभी आपको प्राप्त हुआ है, ये आप प्राप्त करने के काबिल हुए इसीलिए। जौहरी के पास अगर हीरा चला जाता है तो उसको उसकी कदर महसूस होती है, उसकी कीमत वो जानता है, उसकी कीमत वो बता सकता है। बट जिसने ईश्वर या सत्य या निष्ठा या कर्म या जन्म या मृत्यु जीते जी अनुभव नहीं किया है, तो वो कामनाओं के वशीभूत होकर वो जगत में कर्म करता रहता है और जैसे पीछे के जन्मों के जो कर्म थे वो पूर्ण करता रहता है। वो पूर्ण भुक्तमान होने के बाद उसे निवृत्ति प्राप्त होती है। परंतु इस जन्म में इस देह के द्वारा जो कुछ होने वाला कर्म है वह भी तो हमें बंधन करता है। अथमेव अयम कथ्वा त्वं युवान भयतो असमय, युवाम भयतो असमयः, समयांतरे अयम गत्वा युवाम प्राप्त्येति अथ परम सत्य, न तो करिष्यामि भेद अभेदो अथ परम सत्य।
तत्वार्थम अयं वक्तव्यम तत्वार्थम अयं वक्तव्यम अथ वक्तव्यम किमपि। अथ नतोस्मि कुर्यात्, अतो नसो नतोस्मि कुर्यात् कुर्यात् समयांतर समयः समयांतर समयः समय। मनः वांछित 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 वांछनायां वांछिते। मनः वांछित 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 वासनायां वचनस्य वशे। तस्य किमपि उद्धारं भवतु। अथ अयम अथ अयं ज्ञात्वा। किमपि अयं किम अयं किमपि अयं किम अयं हत्वा स्वं स्वयं, हत्वा स्वं स्वयं। नतोस्मि दुर्धरम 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 दुर्धरम। यत्कर्माणां बाध्यते गतजर्माणां गतजर्मानां जन्मानां। यत् कर्माणां बाध्यते गतजन्मानां। ततः प्रत्यक्ष वर्तमानमयं ततः प्रत्यक्ष वर्तमानमयं त्वम् अत्र तत्र सर्वत्र प्रवर्तेति वर्तमान तेन उद्भवम। वर्तमान तेन उद्भवम। अत्र जानामि अयं सर्वत्र किमपि अयं जानामि अत्र सर्वत्र। अयं जानामि अत्र सर्वत्र किमपि अयं जानामि अत्र सर्वत्र।
ज्ञानेन्दु ज्ञान चक्षु आत्मज्ञान आत्मदृष्टि आत्मदृश्यता आत्मस्य दृश्य धार्येति अत अयम धार्येत ततः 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 प्रत्यक्षम। क अयम धारयामि यत्र वर्तमान प्रत्यक्षम तत अयम धार्ये धारयामि धार्येति धार्यन्ते धार्यन्ते। अथ वर्तमान अयम धार्यन्ते अयम ईश्वर भवतु ईश्वर भवतु। अथ अयं दृष्ट्वा नतोऽस्मि धार्यते देहा अयं विदेही भवतु किमो, अहं विदेही भवतु किमो। अथ अयं दृष्ट्वा अथ अयं दृष्ट्वा अथ अयं दृष्ट्वा अथ अयं दृष्ट्वा। करता कोई और है। ये जो माध्यम है प्रकृति का, इसे सिर्फ प्रयोग में लाया गया है। ये जो हमारी कामनाएँ उत्पन्न होती हैं, इतने ही प्रकार से हम देह को धारण करते रहते हैं। इसीलिए लख चौरासी कामनाएँ उत्पन्न हुई और लख चौरासी देह को धारण करते हुए इस जीव जगत के अंदर चार युगों में बढ़ गए। इंडज, पिंडज, उस्मज, स्वेदज, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग, कलयुग। अब वो अपने आप के अंदर समझना है। हम सारे जगत के अंदर विश्व में सभी ज्ञानी हैं, अज्ञानी कोई रहना नहीं चाहता। परंतु मैं तो कह रहा हूँ, मैं इतना अज्ञानी हूँ कि मुझे ज्ञान का अ आ इ उ ऊ ए आई ओ औ अम अ ह क ख ग घ ङ च च ज ञ ट ठ ड ढ न त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व स स स ह ण क्षत्रज्ञ कुछ नहीं आता है। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, ये सब शब्दावलियों के अंदर बहने वाले ज्ञान गंगा हैं। परंतु इन शब्दों से हम सिर्फ वाक्य बना सकते हैं, भाव प्रकट करना जीव के हाथ में होता है।
Nature is being that what is the feeling of heart and feeling of the soul and soul and soul and region soul. That's mean it's became creation the work thought or this creation of thought of work. It's both are different, but we do not understand about that. What is the difference between the words of I am doing, I can do, I couldn't do, and I can do it very well, and I can done it very well. But we do not understand about that what we have done which very well. About the mentally body, physically body, soul body, and in this way the power, body of power. The physically body is the annamaya sharir, mind body is physical body is mind body, and that's mean it's feeling by the heartly and by the vibration of our ओंकाराय च विद्महे विश्वरूपाय च धीमहि तन्नो शिवात्माराम प्रचोदयात्। हम ये जो श्वासोश्वास ले रहे हैं इसी के साथ रह रहे हैं, और श्वास जब तक चलती है तब तक ये देह के अंदर या किसी भी देह के अंदर वो धड़कनें चलती रहेगी। शिवात्माराम दास ये भी बात समझा रहे हैं, देह प्राप्त को धड़कने महसूस करके उसे जिंदा और मृत घोषित किया जा सकता है। बट परंतु लेकिन जो जीते जी मर गया है उसकी धड़कन तो होती ही नहीं है, because he is not thinking any about.
Because he is not thinking any about. Do you understand about it? If you want to explain it, you may. You can it divide, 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 divide more than more, more than more, more than more. But we cannot understand. You cannot understand. But the God is giving us, God is giving us in our soul power. Reason body has given up. Reason body has given up the work of sin and priest. It's mean that's nil bata nil, not not by not not. Okay? Then we have got the soul power, what we want to do, but it's very difficult because we can't do nothing. We can't being nothing. We can't happening nothing. We can't change in our soul body, physical body, mind body, and the reason body is feeling. Everything is being, being, everything is being naturally to be time presentation, time presentation, time presentation, time. सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग, कलयुग, सुबह, दोपहर, मध्याह्न, सायंकाल, रात्रिकाल, संध्याकाल, रात्रिकाल, समझ गए? संध्याकाल और रात्रिकाल। रात्रिकाल के बाद फिर प्रातः काल, प्रातः काल के बाद मध्याह्न, मध्याह्न के बाद संध्याहन, संध्याहन के बाद नित्याहन, जिसे मृत्यु कहते हैं। मृत्यु हमारे देह को चार युगों के अनुसार हमने बांटा है। हमारी बाल्यावस्था हमारा सतयुग है, हमें समझदारी आती है तब हमारा त्रेता युग है, और जब हम इस समझदारी के आने के बाद भटकते हैं भोजन पर उदर पर उदर पूर्ति के लिए, तो ये हमारा वैश्य है, और हम अपने परिवार कुटुंब की सेवा करते हैं, और हम उस सेवा के बाद ये खुद को जान जाते हैं, तो ये शूद्रता में सतयुग का धारण करना कहलाता है। बट अहंकार बीच में बार बार वही कली काल के अंदर जगत लोगों को भटकाता है।
अहंकार सतयुग में भी होता है, त्रेता में भी होता है, द्वापर में भी होता है और कलिकाल में होता है। युग चार हैं, चारों युग में अहंकार तो है, परंतु उस अहंकार को किस प्रकार से हम अपने कंट्रोल में करते हैं या हम खुद उस अहंकार के कंट्रोल में चले जाते हैं, ये दो भेद हैं। अहंकार के वश में चले गए तो हम अहंकार वश अवैधानिक, असंवैधानिक और अवैधानिक कार्य कर बैठेंगे और फिर भी अपने आप को सही मायना में प्रस्तुत करेंगे। I am right, I have done, I haven't do any anything which is the wrong. मैं परम सत्य हूँ कि मैं ऐसा कोई काम नहीं करता जो गलत है। बट हम हर कार्य गलत सोच विचार से करते हैं कि उसे कहते हैं स्वार्थ। स्वार्थ करता है तब तभी कोई दिक्कत नहीं है, परंतु स्वार्थ हो जाता है, स्व अर्थ। स्वार्थ तब तक तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि परिवार, यार, दोस्त, मित्र, सगा संबंधी, व्यवहार जो कुछ है उसको संभालने का कार्य है। और स्व अर्थ यानी सिर्फ मेरा धारा हुआ, मुझे चाहिए वो, which is I like and I want, that's mean, बस वही समझ लो कि वही चीज़ है कि मैं पूर्णतया से आपको समझाते हुए भी, अपने आप को समझाते हुए भी, उस औरों को समझाते हुए भी इसको प्रत्यक्ष अनुभव तब करवा सकता हूँ जब आप ये फीलिंग अंदर से करेंगे। मास्टर जी सिर्फ पढ़ाते हैं और शिवात्माराम दास इसको फीलिंग करवाते हैं। Which is we are feeling in heartily and mentally, we can't forget about it forever. And whenever we are feeling normally, that's we can got lost, got lost our memory and done everything is normal at present. बहुत गहराई है इस बातों के अंदर। अगर गहराई से इसको बार बार सुनोगे तो समझ में आएगा। इसके अर्थ को और इसके भाव को अलग अलग तारण करना होगा। पहले इसका अर्थ समझना कि शब्द के अर्थ क्या हैं और शब्द के अर्थ के बाद उसके भाव को समझना है। इस जगत के अंदर प्रेम जगत में जीवन है, प्रेम जीवन है, प्रेम जीवन है, प्रेम इस जगत में जीवन है।
नफरत मृत्यु है। प्रेम से ही तो सारी सृष्टि उत्पन्न होती है, नफरत से खत्म हो जाती है, नाश होता है। बस समझने में बड़ा कठिन है, परंतु इतनी सरलता से समझ में आ जाए तो समझ लो कि अभी भी हम उस मार्ग के गामी हैं और हमने अपने कर्मों में परिवर्तन कर लिया है। सबसे पहले मन पर होने वाले हावी विचार, मन पर हुए हावी विचारों के अधीन न होकर उन विचारों के प्रकट होते ही हमारे मन को हम दिशा प्रदान करें। जैसी सोच हुई उस वक्त वैसी दिशा प्राप्त हुई, तो वो सतोगुणी थी तो हमने धर्म कार्य करके पुण्य कार्य को अर्जित किया, और वो तमोगुणी थी तो हमने कर्म करके तमोगुण यानी पाप कर्म अर्जित किया, और हमने कुछ नहीं किया तो हमने न सतो किया न तमो किया, हमने रजो में अहंकार में रहे। क्यों? ये अहंकार ही हमारा वो ज्ञान चक्षु है जो हमें कर्म करने के लिए बाध्य और निर्बाध्य करने की शक्ति रखता है। शरीर करता है, मन करवाता है, इंद्रियाँ उसका प्राकृतिक कर्ता रूप है। इंद्रियाँ हैं, बच्चे की भी इंद्रियाँ होती हैं और बुढ़ों की भी इंद्रियाँ होती हैं, वयोवयस्क की इंद्रियाँ होती हैं, युवावस्था की इंद्रियाँ होती हैं। पाँच ज्ञानेंद्रिय और पाँच कर्मेंद्रिय। हमें अच्छे अच्छे गंध सुगंध अच्छी लगती हैं, ये हमारे इंद्रिय को भाने लगा, इसीलिए हम उसकी वशीभूत हुए। हमें अच्छे अच्छे पकवान लगते हैं अच्छे, तो मैंने अपने अच्छे अच्छे पकवान वह प्राप्त करके इस देह को उस सक्षमता तक लाया, सक्षमता तक कि इस देह के अंदर वो ऊर्जा शक्ति बनी रहे, पली रहे। इसी तरह से रस रूप गंध जो कुछ है, परंतु सभी का आधार हमारा देह की पोषण शक्तियों पर है। इसीलिए उसे भोजन तत्व कहते हैं, आहार तत्व कहते हैं, उसे बीज तत्व कहते हैं।
बीज तत्व समस्त जीव के अंदर बोया हुआ है। वो अपनों से तो प्रेम करता है और दूसरे जो उसके ऊपर आधिपत्य जमाने के लिए आते हैं, उससे नफरत करता है। चाहे वो कीट हो, पतंग हो, मनुष्य हो, जानवर हो, पशु हो, पक्षी हो एनी वन बहुत कठिनता है समझने में। क्योंकि अभी तक तो हम इंसान, मनुष्य को ही नहीं समझ नहीं सकते हैं कि मनुष्य क्या है। पशुओं को समझने की बात क्या है? हम मनुष्य हैं, परंतु हम मनुष्यों को ही नहीं समझ सकते हैं तो पशुओं को क्या समझोगे? पशुओं को जल्दी समझा जा सकता है, इसीलिए उन्हें पालतू बनाया जाता है। परंतु मनुष्य पालतू नहीं बनता है, वो अपने अहंकार को हर जगह कहीं न कहीं अड़चन रूप बना लेता है। But that is not mistake of him but it's the mistake of the right time presentations of present time. समझ में आ जाए तो अच्छी बात है। इसको दिमाग के अंदर विचार प्रस्तुत करने के बाद सोच विचार के इसके अर्थ को समझना है, इसके ज्ञान को समझना, इसके शब्दों के अंदर तो अर्थ अर्थ है। अर्थ के साथ में उसमें भाव प्रकट हुए हुए शब्द आगे पीछे होते हैं, ध्यान रखना। हम वाक्य रचनाओं को बनाते हैं, जैसे हम पूछते हैं, मेरा फोटा खींचोगे और क्वेश्चन मार्क लिखाते हैं। तो प्रश्न हुआ, मेरा फोटा खींचोगे? सरप्राइज़ मार्क लगाते हैं तो हम दुविधाजनक हैं। और मेरा फोटा खींचोगे और हम पूर्ण विराम लगाते हैं तो ये आदेश है। कभी नहीं सोचा होगा। सोचने की ज़रूरत ही नहीं है ना, क्योंकि हमने अपना दिमाग चलाना बंद कर दिया है। हमने तो सिर्फ़ इस माया के वशीभूत होकर हमें कुछ गाने अच्छे लगे तो हमने सुनने में अपना मन टाइम लगा दिया। हमें कुछ भोजन अच्छा लगा तो उसे प्राप्त करने में हमने धन, दौलत, पैसा, समय लगा दिया। हमें कुछ काम करने के लिए मनोवांछित फल प्राप्त हुआ, इसलिए हमने अपना शरीर और मन दोनों उसमें लगा दिया। और जब कामनाएँ जागी जिस प्रकार की भी तो उस प्रकार की आपूर्ति कर दी। बस यहाँ तक ही इसका सफ़र है, इसकी गति है, इसकी मंजिल है। बहुत कठिन समझना है। जहाँ देह है वहाँ देह की माया यानी मैल वो चलता जाएगा इस देह के साथ साथ।
परंतु देह में रहकर वो निर्मल हो सकती है। वो तो निर्मल है ही है, पद्म कमल है ही है। उसको कोई जला नहीं सकता, कोई मार नहीं सकता, कोई काट नहीं सकता, कोई भेद नहीं सकता, कोई छीन नहीं सकता। वो चेतना है। उस चेतना से उत्पन्न जो ऊर्जा शक्ति है, वो हमारे देह के अंदर पाँच ज्ञानेंद्रिय और पाँच कर्मेंद्रियों को प्राप्त होती है और हम उस ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय की शक्तिशालीता पर विश्वास भी करते हैं और वैसा अनुकरण करते हैं। समझ में आ जाता तो ठीक है, लेकिन समझ में नहीं आए तो बहुत बड़ी बात है कि समझने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ यही जानो कि तुम जो बोल रहे हो, सुन रहे हो, वो ईश्वरीय शक्ति है। उसको गंदा मत करो, इसे शैतान मत बनाओ, इसे कामनाओं के वशीभूत मत करो, इसे गंदी बातों के अंदर मत लगाओ। इसके ऊपर की जो जली हुई परत है उसको साफ कर दो। नया मुकाम तुम्हें प्राप्त हुआ है। पाँच ज्ञानेंद्रिय और पाँच कर्मेंद्रिय प्राप्त होने के बाद जब पाँच और पाँच दस और एक ग्यारहवा मन इसको अनुभव करने के लिए सक्षमता प्राप्त हुई, उस समय श्री सद्गुरु शिवात्मारामदास मिल गए और जीते जी मुक्ति प्राप्त करवा दी और जीते जी मृत्यु प्राप्त करवा दी। जीते जी मुक्ति प्राप्त करवा दी और जीते जी मृत्यु प्राप्त करवा दी। वही शिवात्मारामदास जो स्वयं मुक्ति फल है।
या उजा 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 मारा खरं म्हणता का भाई अग्नि म्हणताय.
अपनी जगह बारह है।
शिवात्मा
तू यार।
शिवात्माराम शिवात्माराम।